एक ज़माने में हमारे जो बुज़ुर्ग थे वो इन्हीं कच्चे और मिट्टी के बने हुए मकानों में बैठा करते थे और इन मकानों के अंदर एक सुकून था और आज भी ज़िला Ganderbal के वैल इलाके में ऐसे मकानात मौजूद है। पेश है ये रिपोर्ट।
डेढ़ सौ साल पुराना ये मकान है। इसमें लगभग मुझे लगता है कि आठ दस फैमिलियाँ रहती थी, जो कि आज आप देखोगे कि एक मोहल्ला बन चुका है, जो जो अलग अलग निकले आजकल वो एक मोहल्ला बन चुका है। तो इसमें लगभग आठ दस फैमिलियाँ पहले से ही रहती थी। ये पुराने मकान जो थे ये सेहत के लिए भी अच्छे थे और हर चीज़ के लिए आज भी ये ज़रूरत आते हैं कि इनकी अहमियत तो ख़त्म नहीं होगी। आज भी ये बहुत आ, काम आते हैं, चाहे कोई भी काम हो, मवेशी पालने हो वो भी इसी में पाला जाता है, कोई भी काम हो इसमें होता है आज आज भी। आप आप खुद ही देखते हो कि आजकल टूरिस्ट स्पॉटों पे ऐसे नमूने बनाए जा रहे हैं कि जहाँ आप देखोगे डंपिंग पे देखेंगे कि ऐसे ही नमूने बनाए जाते हैं, Ganderbal में है कई जगहों पर भी। तो ये हर एंगल से इंसान के लिए बेहतर था, सर्दियों के लिए भी बेहतर था और ये गर्मियों के लिए भी बेहतर था। अगर आजकल आप अंदर जाओगे, मकान में बैठोगे तो आपको ठंडी लगेगी, इतनी गर्मी में भी आपको देखिए ना इसमें खिड़कियाँ होती थी ना कुछ, लेकिन अंदर से सर्द रहता है। जब गर्म सर्दियों के टाइम में होता था ये गर्म रहते थे ये कमरे। इसके टाइम यहाँ पर मुझे लगता है दो चार मकान ही रह गए हैं अब, बाकी जो थे अब नए नए ज़मीन की थोड़ी तंगी भी हो रही है लोगों पर, अब इनको गिराया जा रहा है और नए मकान बनाए जाए। अब कुछ मकान रह गए हैं, तो मुझे लगता है इनकी तरफ गवर्नमेंट को तवज्जो देनी चाहिए ताकि ये एक कश्मीर का पुराना कल्चर याद रहेगा, आने वाले फ्यूचर में जो बच्चे हैं उनको समझ आएगा कि ये पहले मकान कैसे होते थे। देखो इससे पहले भी मकान जो होते थे उनमें ऊपर ऊपर घास लगा होता था, टीन नहीं लगा होता था, घास। फिर उसके बाद आया उसको बोलते हैं सिंगल, जो लकड़ी की बनी होती थी। फिर उसके बाद टीन आया। मगर मुझे लगता है कि वो ये ये चीज़ें ख़त्म नहीं होनी चाहिए, ताकि इससे एक एक कौम की एक निशानी ज़िंदा रहती है, कल्चर एक ज़िंदा रहता है ना, इससे कश्मीरी का कल्चर ज़िंदा रहता है, एक कौम ज़िंदा रहती है इसी इन्हीं चीज़ों से कि हमारे पुरानों ने कैसी ज़िंदगी गुजारी, किस में गुजारी है और कैसी ज़िंदगी गुजारी है।
कश्मीर के कल्चर को और अपनी रवायत को बरकरार रखने के लिए इन मकानों को हमें तहफ़्फ़ुज़ देने की ज़रूरत है। आमिर निसार के साथ Arshid Mir, Kashmir Headlines, Ganderbal.